Hello friends, तो कैसे हैं आप लोग। Four Guns Gaming के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। तो जैसे कि आपको वीडियो का टाइटल और थंबनेल से पता चल ही गया कि आज के वीडियो का टॉपिक क्या है। तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि फ्री फायर में बहुत सारे कैरेक्टर है और सबका अलग अलग यूज है। तो आज मैं आपको कस्टम मैच में यूज होने वाले सबसे बेस्ट कैरेक्टर जिसको आप यूज कर सकते हैं उसके बारे में मैं बता सकता हूँ। आप अपने चार स्किल स्लॉट में कौन कौन से कैरेक्टर यूज करें जिससे आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम फायदा हो।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
अभी मैं आपको जितने भी कैरेक्टर स्किल स्लॉट बताने वाला हूँ उसको आप एक फिक्स कैरेक्टर में रखिए ताकि आपको बार बार कैरेक्टर चेंज ना करना पड़े। जब से गेम में क्रोनो और स्काइलर आए हुए हैं तब से गेम में प्रथा चल रही है कि कैरेक्टर स्किल को ऑफ किया जाता है। भाई कैरेक्टर स्किल ऑफ करने के बाद जानते हो क्या होता है, मूवमेंट स्पीड में इफेक्ट होता है, जिसकी वजह से बहुत प्लेयर खेल नहीं पाते हैं। जिसको हैबिट है दिन भर खेलने का अपने कैरेक्टर के साथ, वो कैसे खेलेगा अचानक नो कैरेक्टर स्किल स्लॉट में, और फिर बाद में मैच हार जाएगा तो फिर वही आके नुबड़ा नुबड़ा बोलेगा। तो ये भाई अच्छा बात नहीं होता है। भाई कैरेक्टर स्किल स्लॉट में सबका हैबिट है और आप कैरेक्टर स्किल स्लॉट ऑफ करके खेलोगे, और किसी किसी के पास तो भाई अच्छी गन स्किन होती ही नहीं, तो वो लोग जो भी है अपने कैरेक्टर स्किल से ही अपना प्रदर्शन दिखाता है और आप वो भी छीन लेंगे वो लोग से तो कैसे चलेगा। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप बिना क्रोनो और स्काइलर के भी अच्छे से अच्छा प्रदर्शन दे सकते हो, वो भी कस्टम मैचेस में। तो आज मैं आपको ठीक से बताने वाला हूँ कि चार कैरेक्टर स्किल स्लॉट का जो फ्री फायर आपको देता है उसका आप कैसे भरपूर यूज कर सके ताकि आपको कस्टम मैच में ज्यादा से ज्यादा मदद मिल सके। तो वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, एक एस एम जी यूजर और एक शॉटगन यूजर, क्योंकि दोनों के लिए अलग अलग कैरेक्टर लगेंगे इसीलिए। तो पहले एस एम जी यूजर्स के लिए, एस एम जी यूजर भाई लोग आप अपने कैरेक्टर में एक कैरेक्टर जरूर फिक्स रखना है, वो तो आपको पता है केली कैरेक्टर, ये तो आपको पता ही है केली कैरेक्टर को वो फिक्स रखना है। चलिए उससे आगे बढ़ते हैं। दूसरा कैरेक्टर स्किल स्लॉट दूसरा कैरेक्टर स्किल स्लॉट में एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट के लिए रखना चाहता हूँ। दूसरा कैरेक्टर स्किल स्लॉट में आप अगर आपके पास अभी मैं जो जो कैरेक्टर बताने वाला वो है तो अच्छी बात है। पहला कैरेक्टर ए वन टू पर अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, उसका भी यूज जानते हुए उसका फुल कर लीजिए। अगर आपके पास यूनिवर्सल फ्रेगमेंट पूरा है तो बहुत अच्छा कैरेक्टर आपको कस्टम मैच में बहुत ज़्यादा काम देने वाली है, तो वो कैरेक्टर जरूर यूज कीजिए। अगर आपके पास नहीं है कोई बात नहीं, दूसरा कैरेक्टर मैं बताने वाला हूँ। दूसरा कैरेक्टर एक्टिव जिसको आप यूज कर सकते हो वो है कि के के कैरेक्टर तो आप जानते हो तो बहुत अच्छा, मतलब इसका कोई कूल डाउन है नहीं, उतना कुछ काम नहीं, मतलब कूल डाउन का ऑप्शन, मतलब ऑप्शन ही नहीं होता। तो ये एक अच्छा कैरेक्टर है जिसको आप यूज कर सकते हैं कि अपना एक्टिव स्किल स्लॉट में अगर आपके पास ए वन टू फोर नहीं है तो के है तो के से काम चलाई, वो बहुत ज्यादा काम आने वाला है। अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो वुकुंग तो जरूर होगा। और वुकुंग आप तो एबिलिटी जानते हैं, वुकुंग बहुत ज्यादा पावरफुल, अगर आप इसका अच्छे से अच्छा यूज करना जानते हो तो वुकुंग से अच्छा और कैरेक्टर यूज आपको कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगा, वुकुंग बहुत ज्यादा काम देने वाला।
तो वुकुंग अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो और तीनों में से और कोई भी कैरेक्टर स्किल स्लॉट को यूज मत कीजिए एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट में। अगर आपके पास और दूसरा कोई कैरेक्टर उसको मत यूज कीजिए, एक्टिव स्किल स्लॉट को ब्लैंक ही रहने दीजिए। मैं आपको बताने वाला हूँ कि उसका जगह आप दूसरा कौन सा कैरेक्टर यूज कर सकते हैं। तो ये था जिसके पास एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट, उन, उनके लिए दो कैरेक्टर स्किल स्लॉट फिक्स हो चुके हैं। अभी मैं तीसरा बताने वाला हूँ जिनके पास एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट था। तीसरा कैरेक्टर में भाई अगर आप एस एम जी यूजर हो तो हायाटो को जरूर रखना। हायाटो की एबिलिटी आपको पता ही होगी, आपकी एच पी घटेगी तो पेनिट्रेशन बढ़ेगा, और एस एम जी फाइट में जरूर आपकी एच पी बढ़ेगी और आपकी हर एक एस एम जी गोली ज़्यादा डैमेज देगी एनिमी का। और जा, जा, मतलब जाहिर है कि एनिमी नॉक ही होगा जल्दी से जल्दी। अगर आपकी आपके पास अच्छी गन है या अच्छी गन नहीं भी है तो हायाटो आपको जरूर काम दे देगा। तो ये था तीसरा कैरेक्टर स्किल स्लॉट, आप अपनी स्किल स्लॉट में जरूर यूज करना। चौथा कैरेक्टर स्किल स्लॉट में देखो ऑप्शन दे रहा हूँ, अगर आप S M G gun reload करने का मतलब आपको हैबिट है कि हर बार रिलोड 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 करना ही है, तो एक कैरेक्टर है जिसका नाम है निकिता, उसको आप यूज कीजिए, उसका मैक्स कीजिए या लेवल फाइव तक कीजिए, वो दोनों काम आता है, बहुत जल्दी रिलोड कर देती है एस एम जी गन को। और अगर आपको S M G gun reload करने का नहीं मतलब स्विच करने का हैबिट है तो आप मैक्सिम की एबिलिटी जरूर यूज कीजिए। अब मैक्सिम की एबिलिटी मैं तभी यूज आपको करने बोल रहा हूँ अगर आपके पास वो ए वन टू फोर है तो मत यूज कीजिए, के कैरेक्टर है तो मत यूज कीजिए। अगर आपके पास वुकुंग लेके खेल रहे तो मैक्सिम की एबिलिटी जरूर यूज कीजिए। अपडेट के बाद इसके क्या बोले एबिलिटी को एकदम बूस्ट कर दिया गया। तो ये था चार का चार फिक्स, जिसके लिए चार फिक्स मतलब कैरेक्टर्स की स्लॉट, इसको आप अच्छे से यूज कर सकते हैं जिनके पास वुकुंग के कैरेक्टर और ए वन टू फोर है। तो वो चारों को मैं बता देना। पहला तो आप केली को यूज कीजिएगा, अगर आपके पास तीनों एक्टिव कैरेक्टर्स में किसी कोई भी है तो आप उसको यूज कीजिए। फिर तीसरा में आप हायाटो को कंफर्म इसको यूज करने है एस एम जी यूजर, और चौथा में आप या तो मैक्सिम को यूज कीजिए या S M G gun reload faster. ये चारों कैरेक्टर हो गया उनके लिए जो कैरेक्टर स्किल स्लॉट में एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट लगा रहे हैं। जो एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट नहीं लगा रहे उनके लिए मैं वही बताना चाहता हूँ कि जो मैक्सिम आपके ऑप्शन में था उसको मैक्सिम को ले लीजिए और सब मशीन गन तो रिलोड रखिए, तो आपको ये चारों फिक्स हो गया। तो ये था एस एम जी गन के लिए हिसाब किताब। अब मैं आता हूँ शॉटगन यूजर के लिए। शॉटगन यूजर भाई लोग आप केली को तो रखना ही है, उसको आपको पता ही है। और अभी मैंने जितने भी बताए एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट तीनों में से कुछ है तो तीनों में से किसी एक को लगा दीजिएगा, अगर नहीं है तो उसके लिए ब्लैंक रखिए, मैं उसके भी लिए, उसके लिए भी जगह बता रहा हूँ। तो एस एम जी यूजर हायाटो की जगह S M G user Hayato use कर रहे थे तो आप, आप शॉटगन यूजर का यूज करें जिससे आपको ज़्यादा फायदा मिलता है। शॉटगन यूजर आप ये यूज कर सकते हैं, क्या नाम है उस कैरेक्टर का, हाँ शीरो, शीरो कैरेक्टर आप यूज कर सकते हैं। शीरो मतलब ये बहुत ज़्यादा काम देता है, ये आर्मर को पेनिट्रेट कर देता है कि हंड्रेड परसेंट सीधा हंड्रेड परसेंट पेनिट्रेट करता है। सोच रहे हैं हंड्रेड परसेंट शॉटगन का पेनिट्रेशन मतलब सौ से ऊपर डैमेज देगा। अगर एम वन एट एट सेवन की अच्छी स्किन है तो डेढ़ सौ के ऊपर ही डैमेज दे देगा वो, चाहे वो लेवल थ्री का बेस्ट पेन है टू का वेल है। तो ये बहुत ज़्यादा यूजफुल कैरेक्टर है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं कब, हायाटो की जगह।
तो ये था पहला कैरेक्टर स्किल स्लॉट, आप लगा दीजिए शीरो को। दूसरा में अब एक्टिव कैरेक्टर स्किल स्लॉट तीनों में से कोई भी कैरेक्टर यूज कर लेना जो मैंने अभी बताया। और तीसरा में देखो, अगर आप ए वन टू फोर या के कैरेक्टर यूज नहीं कर रहे हो नहीं कर रहे हो तो आप मैक्सिम यूज करना, अगर कर रहे हो तो मैक्सिम मत यूज करना, उसकी जगह कोई मूवमेंट वाली जो है ना कैरोलिन, जिससे मूवमेंट होल्डिंग है short gun, movement movement increase, तो वो वाला जरूर रखिए, वो काम आएगी। और अगर आपके पास वो अगर आप वुकुंग यूज कर रहे हो तो आप यही मैक्सिम को यूज कीजिए थर्ड कैरेक्टर्स की स्लॉट में, थर्ड या फोर्थ में। और चौथा में एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मैं दे रहा हूँ, जोटा को यूज कर लीजिएगा। जोटा अगर आपके पास एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स की स्लॉट खाली बच जा रहा है तो आप जोटा को यूज कीजिए। यार जो जिनके पास वुकुंग नहीं है वो बिना कैरेक्टर्स की स्लॉट ही खेले, आलोक ना ही ले। आलोक की जगह आप मैं आपको चार कैरेक्टर बता दे रहा हूँ। एक तो आप शीरो को लीजिए, केली को कंफर्म है, मैक्सिम मैक्सिम को ले लेना है और जोटा, बस चार ही आपको कैरेक्टर काम दे देंगे, बहुत अच्छा काम दे देंगे। और ये आपका कस्टम मैच के लिए एकदम अच्छा तैयारी हो जाएगा, जिनके लिए जो कैरेक्टर्स की स्लॉट एक्टिव रखना चाहते हैं, जो एक्टिव नहीं हो रखना चाहते। तो ये था मेरी तरफ से कुछ छोटा सा ज्ञान जो आप ले सकते हैं। अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर देना और शेयर कर सकते हैं अगर आपको मन करे तो, लाइक तो मार ही देना अगर आप वीडियो देख रहे हो तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you.
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।